फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट के अंतर्गत चमत्कारी टोटके, कुछ ऐसे उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुगम और सफल बनाते हैं, कुछ ऐसी सरल विधि जो जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आती है। और आज हम चमत्कारी टोटके स्पेशल सीरीज के अंतर्गत एक ऐसा विषय आपके लिए लेकर आए हैं। आषाढ़ नवरात्रि के खास टोटके करेंगे पैसे की सारी तकलीफ दूर। जी हाँ, देखिए कैसे भी चले जाइए, कहावत तो आपने सुनी होगी, भूखे पेटे ना भजे गोपाला। ये भी कहावत सुनी होगी कि पैसा खुदा तो नहीं लेकिन खुदा से कुछ कम भी नहीं साहब, है ना। कारण भी है, धन से रिश्ते तो नहीं लेकिन हाँ जीवन की लगभग 95% चीज़ें खरीदी जा सकती हैं। और एक ऐसा ख़ास मौका आ रहा है, साल का बहुत बड़ा पर्व आ रहा है, वो है आषाढ़ नवरात्रि, गुप्त नवरात्रि। और आषाढ़ का ये वो महीना है जो थोड़ा सा सूखा, थोड़ा सा गीला, गर्म भी रहता है और इसमें ऊष्मा और आर्द्रता का बड़ा रोल है। ये वो समय है जब सूर्य आर्द्रा में रहेंगे। इस समय पे आर्द्रा यानी कि राहु अपने सबसे बड़े प्लेटफॉर्म में होता है और ये ख़ास दिन है 9 दिन, और पूरा अगर पीरियड देखें तो 10 दिन, विशेष रूप से अपने जीवन की सारी तकलीफ़ें दूर करने का और स्पेशली आर्थिक तकलीफ दूर करने का। आइए इस बारे में जानते हैं। देखिए, आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के 9 दिन में देवी दुर्गा की आराधना के खास दिन माने जाते हैं। साल भर में 4 नवरात्रियां आती हैं, इनमें से 2 नवरात्रि शरद और चैत्र की कही जाती है, जो प्रत्यक्ष नवरात्रियां हैं, और इसके अलावा माघ नवरात्रि और आषाढ़ नवरात्रि 2 गुप्त नवरात्रियां होती हैं। इसके अलावा एक नवरात्रि और होती है जिसे हम शाकंभरी नवरात्रि कहते हैं, लेकिन उसका हम मनुष्यों के जीवन से कोई बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं होता, वो अघोरियों की नवरात्रि कहलाती है। उसमें जो शाक्त होते हैं वो मूलतः इन्वॉल्व होते हैं इसमें। देखिए, पंचांग के अनुसार आषाढ़ मास की गुप्त नवरात्रि 30 जून 2022 से बड़े शुभ दिन से शुरू होने जा रही है, बृहस्पतिवार के दिन से। इस बार इसकी जो समाप्ति है वो 9 जुलाई को होने जा रही है। आषाढ़ मास की गुप्त नवरात्रि विशेष फल देने वाली कही गई है और इसमें देवी के दश महाविद्या, देवी दुर्गा और लक्ष्मी, इनकी साधनाओं से, इनके कुछ खास टोटकों से जीवन से कष्टों का समाधान हो जाता है। आज आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन बहुत काम की चीज़ें बताएंगे। देखिए, अगर बहुत लंबे समय से अगर संतान का प्रयास कर रहे हैं आप दंपत्ति और संतान प्राप्ति में सफलता नहीं मिल रही है, तो संतान प्राप्ति के लिए क्या करें आप? आषाढ़ गुप्त नवरात्रि के दौरान 9 दिन पूरे, यानी कि 30 तारीख से 9 तारीख तक दुर्गा को पान का, पान के पत्ते पर 5 लौंग रखकर अर्पित करें। ऐसा करने से संतान प्राप्ति की मनोकामना पूरी होगी। अगर आपको नौकरी में समस्या है तो गुप्त नवरात्रि के दौरान 9 दिन तक देवी दुर्गा पर बतासे और लौंग, बतासे पर लौंग रखकर अर्पित करें, नौकरी की समस्या समाप्त होगी। अगर आप कर्जों से घिरे हुए हैं तो कर्जों से मुक्ति पाने के लिए गुप्त नवरात्रि के 9 दिन तक देवी दुर्गा के सामने बैठकर श्री सूक्त का पाठ करें और देवी को श्रृंगार वगैरह ज़रूर चढ़ाएं, पंचोपचार पूजन। कर्जों से मुक्ति मिलेगी और समस्याओं से भी छुटकारा मिलेगा इससे। अगर आप वाद विवादों में घिरे हुए हैं और उससे मुक्ति पाना चाहते हैं तो गुप्त नवरात्रि के दौरान 9 दिन तक लगातार देवी दुर्गा के सामने गूगल की धूप जलाएं, इससे वाद विवाद समाप्त होंगे। अगर आप आर्थिक दिक्कतें अपने जीवन में महसूस करते हैं तो ऐसे केस में गुप्त नवरात्रि में जो अष्टमी का दिन आता है, अष्टमी के दिन महालक्ष्मी पर दूध से भरी हुई कटोरी, चांदी का सिक्का और 8 कमल के फूल चढ़ा दीजिए। आश्वस्त करता हूं सारी आर्थिक दिक्कतें दूर होंगी। आखिरी देखिए, अगर आप बिजनेसमैन हैं और व्यापार में वृद्धि चाहते हैं तो क्या करें, रोली और चावल को मिक्स कर लें और उसकी ढेरी बनाकर उस पर तारा यंत्र स्थापित करके कमल के फूल और कौड़ी चढ़ाएं और पूरे प्रयोग में एटलीस्ट आप 21 माला कम से कम इस मंत्र जो मैं आपको बताने जा रहा हूं उसका जाप करें। वो है एम ओम क्रीम क्रीम हुम फट। विशिष्ट तारा मंत्र है। आश्वस्त करता हूं व्यापार में वृद्धि निश्चित होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे स्पेशल टॉपिक के अंतर्गत फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।